हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में स्लीव्स का डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो इसे मैं छोटी स्लीव्स में बना रही हूँ, आप बड़ी स्लीव्स लेकर भी बना सकते हैं इस डिज़ाइन को। तो चलिए कटिंग शुरू करते हैं। सबसे पहले अस्तर के कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करके रख लेंगे और कपड़े के बंद भाग को हमें अपनी तरफ रख लेना है। यहाँ पर देखिए एक लाइन ड्रॉ करके नीचे से कपड़े को सीधा कर लेना है और टोटल लंबाई लेनी है। तो जितनी भी लेंथ आप तैयार रखना चाहते हैं उसमें एक इंच बढ़ा करके मार्जिन का आप टोटल लंबाई लीजिएगा। टोटल लंबाई मैंने रखी है पाँच इंच की। पाँच इंच मैंने यहाँ पर टोटल लेंथ ली है। अब हमें आर्म होल का मार्किंग करना है। आप अपने साइज़ के हिसाब से कीजिएगा। मैंने रखा है यहाँ पर सात इंच और ढाई इंच पर इसे डाउन रखेंगे। अगर आपकी स्लीव्स पाँच इंच तक होती है तो ढाई इंच पे डाउन कीजिएगा, पाँच से ज़्यादा है तो तीन पे कीजिएगा। अब हमें स्लीव्स का शेप दे देना है। तो बिल्कुल हल्के हाथों से स्लीव्स का शेप दे देंगे। नीचे गोलाई का आपका जितना भी होता है उसका आधा लीजिएगा और डेढ़ इंच बढ़ाना है मार्जिन का। डेढ़ से दो इंच एक्स्ट्रा लीजिएगा सिलाई यहाँ पर जो मार्जिन हम लेंगे। इस तरह से देखिए इसे मिला देना है हमें। मिलाने के बाद अब हमने इसे कट कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से फैब्रिक को कट करेंगे। स्लीव्स का जो नॉर्मल पैटर्न होता है वो मैंने यहाँ पर बना लिया है और जो फ्रंट में हम गहराई देते हैं वो भी आपको दे देनी है हाफ इंच की। तो देखिए इस तरह से हाफ इंच गहराई दे देंगे नीचे की तरफ और इसे हमने कट कर लेना है। तो पहले मैं स्लीव्स का डिज़ाइन कट करूँगी, उसके बाद हमें गहराई को कट कर लेना है। तो डिज़ाइन के लिए यहाँ पर मार्किंग करनी है सवा दो इंच पे, ढाई इंच भी कर सकते हैं बड़े साइज़ में। मैंने यहाँ पर सवा दो इंच में मार्क किया है और लेंथ में रखा है मैंने तीन इंच। विड्थ है इसकी two point two five inch और लेंथ है थ्री इंच। तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पर वी शेप दे दिया है। वी शेप आपको बना लेना है एकदम स्ट्रेट। यहाँ पर आपको गोलाई बिल्कुल भी नहीं देनी है, स्ट्रेट ही रखना है इसे और कट कर लेना है। तो ये सिंपल पैटर्न हमारा कटिंग हो गया है जो इस तरीके से दिखेगा। खोलने के बाद अब आपको यहाँ पर गहराई कट कर लेनी है। तो बिल्कुल हल्की सी मैंने यहाँ पर गहराई कट की है। नीचे की तरफ मेन फैब्रिक को रखना है और ऊपर से अस्तर के कपड़े को रखेंगे। इस तरह से देखिए हमें यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। एक पैर का मार्जिन लेते हुए फिनिशिंग के साथ सिलाई लगाएंगे। बीच में से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देना है और इसी तरीके से देखिए नीचे की तरफ भी सिलाई लगा देनी है। ऊपर डिज़ाइन पे और नीचे बॉटम पे सिलाई लगा लेंगे। दोनों तरफ देखिए यहाँ पर फिनिशिंग हो गई है। एक्स्ट्रा कपड़ा कट करना है और ये जो वी डिज़ाइन है इसमें से भी हमें एक्स्ट्रा कपड़ा कट करके निकाल देना है।
फैब्रिक को कट कर लेने के बाद यहाँ पर मैं एक सिलाई और लगा रही हूँ। ये देखिए, अगर पॉइंट अच्छे से नहीं बना है तो आप दोबारा से सिलाई लगा सकते हैं। छोटे कट यहाँ पर लगाएंगे। इसके बाद स्लीव्स को पलट करके सीधा कर लेंगे। इस तरह से फैब्रिक को पलट करके सीधा कर लेना है, जिससे कि नीचे बॉटम पार्ट पे और ऊपर डिज़ाइन वाले पार्ट पर दोनों ही तरफ अच्छे से फिनिशिंग हो जाएगी। ऊपर की तरफ एक फिनिशिंग की सिलाई हमें लगा देनी है कॉर्नर की, इस तरह से। नीचे की तरफ भी सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेंगे। इसके बाद बाहर की तरफ से भी सिलाई लगाकर हमें पूरा कर लेना है इसे। सिलाई लगाने के बाद जितना भी देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे कट करके निकाल देंगे। फैब्रिक को मैंने कट करके निकाल दिया है और इसके बाद अब हमें यहाँ पर लेना है अलग से कपड़ा। ये मैंने कॉन्ट्रास्ट फैब्रिक लिया हुआ है। तो देखिए फैब्रिक को हमें इस तरह से प्लेट्स बनानी है। एक एक करके बिल्कुल फिनिशिंग के साथ यहाँ पर प्लेट्स बनाएंगे और प्लेट्स का जो साइज़ है वो भी बिल्कुल एक जैसा होना चाहिए। ये देखिए इस तरह से। तो फैब्रिक की मैंने यहाँ पर प्लेट्स बना ली हैं। अब नीचे भी प्लेट्स को जमाते हुए सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। एक एक करके प्लेट्स को बैठाते हुए देखिए सिलाई लगा लेनी है हमें इस तरह से। तो ये पैटर्न मेरा बन करके रेडी हो गया है। अब इसे सेट करना है स्लीव्स के साथ। तो बिल्कुल बीच में रखेंगे बराबर करते हुए और दोनों तरफ से पिन लगा लेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर दोनों तरफ अच्छे से पिन लगा ली है और इसके बाद अब हमें सिलाई लगा देनी है। तो मैंने यहाँ पर सिलाई लगा करके इसे पूरा कर लिया है और इसके बाद देखिए हमें क्या करना है, यहाँ पर एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है इसे कट करके निकाल देना है। बीच का पैटर्न रखेंगे और ऊपर की तरफ से भी इसे बराबर करते हुए देखिए हमें फैब्रिक को कट कर लेना है अच्छे तरीके से।
तो ये फैब्रिक मैंने एक्स्ट्रा जो था इसे कट कर दिया है और इसके बाद हमें इसके ऊपर लेस अटैच कर लेनी है, जिससे कि इसका लुक और भी अच्छा लगेगा। और अगर आप इसे सिंपल रखना चाहते हैं तो आप सिंपल भी रख सकते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पर लेस अटैच कर दी है। इसके बाद हमें नीचे की तरफ भी लेस लगा लेनी है इस तरह से। ये देखिए मैंने ऊपर और नीचे की तरफ लेस अटैच कर दी है। इसी के साथ मेरा आज का ये स्लीव्स का डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।